हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Eggles Cake बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं हम। इसके लिए मैंने एक कप मैदा, आधा कप पिसी हुई चीनी, वन फोर्थ कप बटर, एक बड़ा चम्मच दही, एक पिंच नमक, एक कप दूध, आधा teaspoon baking powder, one fourth teaspoon baking soda लिया है। सबसे पहले हम एक बड़ा बाउल लेंगे। बाउल में हम बटर डालेंगे और पिसी हुई चीनी डालेंगे। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से फेंट लेंगे। अगर आपके पास बीटर है तो उससे भी फेंट सकते हैं, बहुत अच्छे से फेंट जाएगा उससे। बिल्कुल अच्छे से इसको फेंट लेंगे। अब हम इसके अंदर दही डालेंगे, नमक, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा सब ये डाल देंगे। इनको भी मिक्स कर लेंगे और अच्छे से फेंट लेंगे। दही के या किसी भी चीज़ के कोई लम्स नहीं रहनी चाहिए। बिल्कुल अच्छे से फेंट लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा मैदा ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बीच-बीच में हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध भी ऐड करते रहेंगे। जो हमने दूध लिया है वो रूम टेम्परेचर के हिसाब से लिया है, ना तो हमें इसमें ठंडा लेना है और ना ही गर्म लेना है। थोड़ा-थोड़ा आवश्यकता के हिसाब से इसमें डालते रहेंगे और मैदा भी थोड़ी-थोड़ी डालते रहेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं थोड़ा सा दूध और डालूँगी इसमें। और ओवन को प्रीहीट होने के लिए भी रख देंगे हम। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच वेनिला एसेंस डालूँगी। अगर आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं।
इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ओवन को मैंने प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। अब ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें ऑयल लगा लेंगे या बटर अच्छे से चारों तरफ से ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी मैदा डालेंगे और उसे भी चारों तरफ इसमें फैला लेंगे। जो एक्स्ट्रा मैदा होगी उसे हम बाहर निकाल देंगे। ये मैंने चारों तरफ अच्छे से फैला दी है। अब हम इसके ऊपर फिर बटर पेपर लगाएंगे। इस पर बटर पेपर लगा देंगे। अब इसमें बैटर डाल देंगे जो हमने बनाया था। इसको अच्छे से टैप कर देंगे। अब इसके बाद हम इसे बेक होने के लिए रख देंगे। मैंने वन एट्टी डिग्री पर इसे बेक होने के लिए रख रही हूँ। बीस मिनट बाद हम चेक करेंगे। ये काफ़ी अच्छे से पक गया है और टूथपिक भी बिल्कुल क्लीन है। अब हम ओवन को बंद कर देंगे और इसमें पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। अब हम इस केक को प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठक ठक करके बाहर निकाल लेंगे। इसका पेपर भी हटा देंगे। ठंडा होने के बाद ये पेपर आसानी से छूट जाता है। अब हम दूसरी प्लेट में रखेंगे। आप चाहें तो वेनिला केक ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा Chocolate Flavour दे रही हूँ वेनिला केक को। मैं इसके ऊपर हर्शी सिरप लगाऊंगी। आप चाहें तो चॉकलेट को मेल्ट करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इस चॉकलेट का यूज़ नहीं करूँगी। हर्शी सिरप डाल रही हूँ और इसको चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसके ऊपर मैं ड्रिंकिंग चॉकलेट पाउडर डालूंगी।
अभी हमारा केक बहुत अच्छे से बन गया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। इसमें अपनी आवश्यकता के हिसाब से या टेस्ट के हिसाब से जितना चाहे उतना कोको पाउडर डाल सकते हैं। हमारा केक बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है।